एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे, मैं भी बहुत बढ़िया। आप लोग कमेंट करके पूछ रहे हो कि सर Diwali bonus कैसे कैलकुलेट होता है? मैंने तीन महीने absent किया है जॉब में, क्या मुझे Diwali bonus मिलेगा? छः महीने की मेरी सर्विस हुई है, क्या मुझे Diwali bonus मिलेगा? आठ महीने में कितना मिलता है? पूरी सर्विस में कितना बोनस मिलता है? Diwali bonus कब कैलकुलेट होता है? बहुत सारे क्वेश्चंस की क्रेविंग है आपके माइंड में, तो मैं पूरे डाउट सॉल्व कर दूंगा। बस आप वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। तीन से चार मिनट का वीडियो है, तो आपको Diwali bonus किस कंडीशन में मिलता है, किस कंडीशन में नहीं मिलता, सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आप ध्यान से देख रहे होंगे, आपको पता है कि सेवन्थ पे कमीशन के हिसाब से जो railway लेवल वन का जो बेसिक पे है वो अठारह हज़ार रुपये मंथली है, लेकिन बोनस कैलकुलेट करते समय ये अपर सीलिंग बेसिक पे है मंथली सात हज़ार रुपये, है ना। तो अगर आप बारह महीने का कैलकुलेट करोगे तो बारह महीने का कितना आ गया, बारह सत्ते चौरासी हज़ार रुपये, ठीक है। अब एक साल में कितने दिन होते हैं, तीन सौ पैंसठ दिन, तो आप एक दिन का कैलकुलेट करोगे तो एक दिन का आ गया दो सौ तीस दशमलव चौदह रुपये, two three zero point one four rupees, है ना। आपको पता है कि पूरे तीन सौ पैंसठ दिन का बोनस नहीं मिलता, आपको अठहत्तर दिन का बोनस मिलता है, सेवेंटी एट डेज का बोनस मिलता है। तो दो सौ तीस दशमलव एक चार एक दिन का, तो अठहत्तर दिन का कितना हो गया, सत्रह हजार नौ सौ पचास दशमलव नौ दो, यानी कि सत्रह हजार नौ सौ इक्यावन रुपये आपको बोनस मिलेगा ईयरली, जो कि दशहरा के टाइम पे या दशहरा वाले दिन आने की पूरी संभावना है। ये जो बोनस कैलकुलेट किया जाता है, इस साल का जो कैलकुलेट होगा वो एक अप्रैल 2023 से 31 मार्च 2024 तक का कैलकुलेट होगा, है ना। अगर आपने पूरे एक अप्रैल 2023 से 31 मार्च 2024 तक पूरी सर्विस करी है, आपने L W P leave without pay नहीं लिया है, जीरो है आपका एल डब्ल्यू पी, तो आपको पूरा बोनस मिलेगा। वो भी कितना मिलेगा, सत्रह हजार नौ सौ इक्यावन। मिलता किसको है ये? ग्रुप सी और groupd के कर्मचारियों को मिलता है। ग्रुप सी में जैसे कि स्टेशन मास्टर हो गया हमारा, है ना, इसके बाद आप गार्ड हो गया, है ना, इसके ए एल पी के डिपार्टमेंट वाले हो गए, या फिर ग्रुप डी में ट्रैकमैन हो गया, एस एन टी वाले हो गए, पॉइंट्समैन हो गए, जितने भी हैं ग्रुप सी groupd के सभी कर्मचारियों को सेम रेट पर बोनस मिलता है सत्रह हज़ार नौ सौ इक्यावन रुपये। अगर आप कुछ दिन absent होंगे तो वो कट जाएगा। अब अगर आपको महीने में तो तीन सौ पैंसठ दिन हो रहे हैं, अगर महीने में तीन सौ पैंसठ दिन हो रहा है और आपको बोनस अठहत्तर दिन का मिल रहा, तो मेरे हिसाब से आपको एक महीने में, एक महीने में साढ़े छः दिन का बोनस मिलेगा। अगर आपने पूरे एक महीने ड्यूटी कर ली ना, पूरे एक महीने साढ़े छः दिन का, अगर पूरे बारह महीने ड्यूटी की तो आप साढ़े छः से बारह का मल्टीप्लाई करो तो वो अठहत्तर के करीब बन रहा है, ठीक है। या फिर आप ऐसे भी कैलकुलेट कर सकते हो, सिंपल है, जैसे टोटल बोनस है आपका, टोटल बोनस है आपका सत्रह हजार नौ सौ इक्यावन रुपये। अगर मैंने छः महीने सर्विस करी है, छः महीने कब से, अगर आप एक अप्रैल से मान के चलो नहीं आए, आपने एक अक्टूबर को ज्वाइन किया, तो अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, छः महीने का कैलकुलेट करो तो ये करीब आएगा आठ हजार नौ सौ पचहत्तर रुपये, है ना। अगर आपने चार महीने जॉब की है तो ज़्यादा क्या होगा, सत्रह हज़ार नौ सौ इक्यावन में आप चार से डिवाइड कर देना, तब भी आपका बोनस कैलकुलेट हो जाएगा, ठीक है। जितने महीने आपने सर्विस करी उस हिसाब से आपको बोनस मिलेगा, ठीक है। तो टोटल बोनस मिलता है सत्रह हज़ार नौ सौ इक्यावन रुपये। अगर मान के चलो आपने 3 महीने बीच में एब्सेंट कर दिया तो उस कंडीशन में क्या होगा, आपके उतने दिन माइनस हो जाएंगे। मतलब जैसे आपने 3 महीने एब्सेंट किया तो साढ़े छः के हिसाब से कितना इंटू थ्री करो, छः तीन अठारह, नाइनटीन पॉइंट फाइव, उन्नीस दशमलव पाँच दिन का बोनस आपका कट जाएगा। मान लो आपने 1 अप्रैल को ज्वाइन किया, पूरे 31 मार्च के बीच में 3 महीने एब्सेंट करी तो साढ़े उन्नीस दिन का कट जाएगा, 20 दिन का मान लो तो आपको लगभग कितना, अ, 20 दिन का कम हुआ, 58, अंठावन दिन का बोनस मिलेगा। तो एक दिन का इतना आ रहा है, अंठावन दिन का कैलकुलेट कर लेना। तो I hope आपको पूरे डाउट क्लियर हुए होंगे, मैंने पूरा समझाने की कोशिश करी। अगर वीडियो बढ़िया लगा तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करो। और जैसा कि मैं आपको बता चुका हूं कि मैंने सेकंड चैनल बनाया है मनित सर मैथ्स करके, वो आपको मेरे यूट्यूब के अबाउट सेक्शन में, कम्युनिटी में या फिर इस, अ, चैनल के डिस-, मतलब इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मैं लिंक शेयर कर दूंगा। जो मुझसे पढ़ना चाहते हैं वो उस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so.